हाय गाइस, मैं हूँ hema और वेलकम है आपका मेरे चैनल में। तो आज मैं आपके लिए एक ड्रेस बनाना बताऊंगी। तो ये ड्रेस कौन बना सकते हैं? ये तो ये ड्रेस कोई भी बना सकता है, जिनको सिलाई नहीं आती वो भी बना सकते हैं। जी हाँ, क्योंकि इसमें हमको कोई कटिंग नहीं करनी, किसी भी तरह की सिलाई मशीन की भी ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, सही सुना आपने। तो हमें चाहिए इसके लिए एक रेडीमेड ब्लाउज जो कि आपके साइज़ का हो, और एक चाहिए दुपट्टा। और इसे सिलना भी बहुत आसान है। मैं वन बाय वन एक एक स्टेप बताऊंगी, उसे आप अच्छे से फॉलो करेंगे। और सबसे अच्छी बात होगी जो ये कुर्ती बनके तैयार होगी, इसे आप peplum top बोल सकते हैं या शॉर्ट अनारकली कुर्ती भी बोल सकते हैं। और इसको आप सलवार के साथ, प्लाजो के साथ, लहंगे के साथ, इवन साड़ी के साथ भी वियर कर सकते हैं। तो चलिए, आपकी बनने वाली है एक यूनिक सी कुर्ती।
तो गाइज़ आप कोई से भी एक ब्लाउज़ ले लीजिए जिसका बनाना चाहते हैं। तो मैंने ये अपनी एक बनारसी साड़ी है उसका ये ब्लाउज़ लिया है। तो आपको सिलाई कैसे लगानी है, आपको सिलाई इसकी उल्टी साइड में लगानी है, जो कि आपको यहाँ पे डबल कपड़ा दिखता है, तो आपको सिंगल कपड़े पे ही सिलाई लगानी है, जिससे कि आपके आगे की साइड, फ्रंट के साइड जो धागे हैं वो नहीं दिखाई देंगे। तो सबसे पहले आप ब्लाउज़ को उल्टा कर लीजिए। और यहाँ पे एक चीज़ मैं बहुत ही क्लियरली बोल दूँ कि ये बैक साइड का है, मतलब बैक साइड इसमें हुक है, लेकिन आप कोशिश करिएगा कि आप बैक साइड वाला ना लें, आप फ्रंट वाला लें जिसमें आपको आगे की तरफ बटन हो। वो मैं आपको आगे बताऊंगी कि मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ। तो इससे मिलता जुलता मैंने एक दुपट्टा लिया है जिसमें हल्की सी बॉर्डर है ब्लू कलर की। आप कोई भी हैवी चुन्नी ले सकते हैं जो आपको अच्छी लगेगी। और हाँ, इसको सिलने का एक तरीका ये है कि आपको ये जो चुन्नी है जो कि नेट की मैंने ली है, इसे आप 10 से 12 इंच छोड़ देंगे, मतलब जो अंदर का कपड़ा होगा वो छोटा होगा और बाहर का होगा वो बड़ा होगा। तो इन दोनों के बीच से 10 से 12 का इंच है वो आपको रखना ही रखना है। वो आपको आगे समझ में आएगा कि ऐसा क्यों करना है। अब उसके बाद है ना, इन दोनों को करने के बाद यहाँ पे बीच से एक टाका लगा लेंगे, जिससे कि आपका जो दुपट्टा है, चुन्नी है, वो इधर से उधर नहीं होगी और आपका साइज़ ख़राब नहीं होगा। चलिए, तो अब हमारा दुपट्टा रेडी है ब्लाउज़ में अटैच करने के लिए। तो आपको यहाँ एक चीज़ बहुत ही क्लियर करना है, जैसे मैं दुपट्टे को लगा रही हूँ दुपट्टा वैसे ही लगेगा, चाहे ब्लाउज़ हो फ्रंट हुक का हो या बैक हुक का हो। अगर बैक हुक में लगाते हैं आप तो क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा पहनने में तो दिक्कत होगा, और इसके लिए आप इसमें इलास्टिक जोड़ सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंपली बना रही हूँ, इलास्टिक नहीं जोड़ रही हूँ, क्योंकि फ्रंट का ब्लाउज़ रहेगा तो उसको आपको पहनने में बहुत ईजी हो जाएगा, क्योंकि जब आप दुपट्टा सिल देंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टाइट हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि दुपट्टा आपका चेंज नहीं होगा, चाहे आप फ्रंट का ब्लाउज़ लें या बैक ब्लाउज़ लेते हुक का। तो यहाँ से मैं हल्के हल्के से धागे लगाना स्टार्ट कर देती हूँ।
जो मैंने चुन्नी में अपना एक टाँका लगाया हुआ था, वही चुन्नी को बैक साइड में मैं लगा रही हूँ, जिससे कि पूरा जो मेरा उसका फ्रेल है या घेरा है पूरा एक समान आएगा, आगे पीछे या ऊपर नीचे नहीं होगा या कम ज़्यादा। तो इस बात का ध्यान रखना है कि कम ज़्यादा नहीं होगा, इसलिए पहले मैंने इसे पीछे से जोड़ दिया, अब मैं इसे आगे से जोड़ रही हूँ। तो ये आप दोनों दिख रहा है, यहाँ से भी आपको बारह इंच छोड़ना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से सिलाई लगानी है, जो मैं पकड़े हुए हूँ आपको वहाँ से सिलाई लगानी है। और अगर ये फ्रंट का होता तो जैसे मैं शर्ट में बता रही हूँ तो एक इस साइड में लग जाता और एक इस साइड में लग जाता, दुपट्टे का सिल जाता। तो मैंने यहाँ पे सिलाई स्टार्ट कर दी है। तो 10 से 12 इंच का आपका दुपट्टे का छोड़ के फिर आपको यहाँ से सिलाई लगानी है। तो दुपट्टे के दोनों पल्ले हम इसी तरीके से यहाँ पे सिल लेंगे। और अगर आप ऐसी चुन्नी लेते हो जिसमें ऑल ओवर लेस लगी हुई है तो उसके लिए आप एक काम करना, फिर दोनों ही साइड ना दुपट्टे के आपको सेम रखना है, ऊपर नीचे नहीं रखना है। अगर आप ऊपर नीचे रखेंगे तो जो लेस है वो एक साइड से उल्टी दिखाई देगी, एक साइड से सीधी दिखाई देगी। तो उस कंडीशन में हमको दुपट्टे के दोनों पल्ले हैं वो सेम रखना है। और इसके बाद देखिए अब मेरा ये सिल गया, उसके बाद मैं अपनी फिंगर से नाप कर या मैं इसमें फ्रिल डालती जाऊंगी या चुन्नट जो भी बोलते हैं इसको। तो इस तरीके से मैं इसको ऐसे करके पूरे एक साइड से पहले तीन चार लगा लेना है, फिर दूसरे साइड से भी तीन चार लगा लेना है। मतलब दोनों साइड में बराबर आना चाहिए। जैसे अगर एक साइड में चार फ्रिल आई है तो दूसरे साइड भी चार आनी चाहिए। उस तरीके से आप नापते हुए लगाएंगे तो ये जो सिलाई है बहुत ही परफेक्ट लगेगी। कोई नहीं कह सकता कि आप नो सीखी हो और आपको सिलाई नहीं आती। तो यहाँ देखिए मैंने जो इस साइड है वहाँ तीन लगाए हैं चुन्नट और दूसरे साइड में तीन लगाए। ऐसे करते करते मैंने आगे भी सिल लिया। और देखिए जो मैंने दुपट्टा छोड़ा था वो इस तरीके से है कि जो मैंने बारह इंच का छोड़ा था वो ये यहाँ से फ्रिल आ गई। तो ये मेरा जो कुर्ता है ये बन के तैयार है। तो गाइस देखिए ये बन के तैयार हो गई है बिना किसी सिलाई मशीन के। तो now guys इसमें फाइनल लुक देखिए, यहाँ मैं एक साइड पहनी हूँ सलवार के साथ, दूसरे साइड पहनी हूँ मैं इसे लहंगे के साथ और तीसरे साइड में मैं पहनी हूँ इसे साड़ी के साथ। यानी आप इस तरह की कुर्ती किसी भी आउटफिट के साथ पहन सकते हो जो कि बहुत ही खूबसूरत लगती है। हाँ, अगर आप इसको और डिज़ाइनर लुक देना चाहते हैं तो और designerblouse ले सकते हैं और डिज़ाइनर दुपट्टा ले सकते हैं, तो ये बहुत ही खूबसूरत लगेगी। तो ये इस तरह की कुर्ती बनाना बहुत ही आसान है। आप डेली डेली नई नई कुर्तियाँ बना सकते हैं दुपट्टे के साथ, ब्लाउज़ के साथ। I hope guys आपको ये पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।